नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाला आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण आएंगे। और दोस्तों, अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो उसे आप ऊपर कोने में आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमारे TELERAM GROUP से भी प्राप्त कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या जो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर आप तक की जितनी भी वीडियो हैं सभी को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण जो है चालीस प्रश्नों को करेंगे जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, धातु या प्लास्टिक का वह आवरण या केस जो कंप्यूटर के सभी भौतिक भागों को सुरक्षित रखता है, इसे क्या कहा जाता है? System unit, CPU, main frame या platform. Right answer option A रहेगा। धातु या प्लास्टिक का वह आवरण जो कंप्यूटर के सभी भौतिक भागों को सुरक्षित रख-, रखता है, इसे सिस्टम यूनिट कहा जाता है। नेक्स्ट रहेगा, आइकन पर क्लिक करने या क्वेश्चन के रिस्पॉन्स में डाटा को प्रोसेस करने हेतु स्टेप्स और टेक्स्ट की आवश्यकता होती है, तो इसे क्या कहा जाता है? Instructions, operating system, application software या system unit. Right answer option A रहेगा। तो आइकन पर क्लिक करने या क्वेश्चन को, अ, के जो रिस्पॉन्स है इसमें डाटा को प्रोसेस करने हेतु, अ, जो है इंस्ट्रक्शन का प्रयोग किया जाता है, तो इसे इंस्ट्रक्शन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, अत्यधिक सूक्ष्म स्तर पर डिवाइसों का निर्माण करने हेतु नैनो स्ट्रक्चर्स के प्रयोग पर विचार करता है। Nano technology, micro technology, computer processing या artificial intelligence. Right answer option A रहेगा। ये जो नैनो टेक्नोलॉजी जो है ये अत्यधिक सूक्ष्म स्तर पर डिवाइसों का निर्माण करने हेतु एक नैनो स्ट्रक्चर्स के प्रयोग पर विचार करता है। नेक्स्ट है, सीपीयू और मेमोरी निम्नलिखित में से किस डिवाइस में स्थित होते हैं? एग्जाम की दृष्टि से जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा। सीपीयू और मेमोरी ये किस डिवाइस में स्थित होते हैं? Motherboard, expansion board, storage device या output device. Right answer option A. तो सीपीयू और जो मेमोरी होती है ये मदरबोर्ड जो होता है इसमें स्थित होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, डाटा को प्रोसेस करने वाले कंपोनेंट निम्नलिखित में से किसमें स्थित होते हैं? तो ये जो डाटा को प्रोसेस करते हैं तो ये इनमें से किसमें स्थित रहते हैं? Input device, output, system unit या स्टोरेज कंपोनेंट में। सी आंसर ऑप्शन सी रहेगा। तो डाटा को प्रोसेस करने वाले जो कंपोनेंट होते हैं ये सिस्टम यूनिट में स्थित होते हैं। नेक्स्ट रहेगा, कौन सा एक डाटा है जिसमें अर्थपूर्ण रीति में संगठित और प्रस्तुति किया जाता है? तो प्रोसेस, सॉफ्टवेयर, स्टोरेज या information. Right answer option D रहेगा। तो ये जो इंफॉर्मेशन जो है एक ऐसा डाटा है जिसे अर्थपूर्ण रीति में संगठित और प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट रहेगा, अपराधियों के कंप्यूटर से डिलीट या डैमेज की गई फाइलों को पुनः प्राप्त करने और रीड करने की योग्यता कानून प्रवर्तन विशेषज्ञता का एक उदाहरण है, तो इसे क्या कहा जाता है? एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन रहेगा। रोबोटिक्स, सिमुलेशन, कंप्यूटर फोरेंसिक या एनिमेशन, इसे जो है कंप्यूटर फोरेंसिक कहा जाता है। अगर कोई अपराधी जो है अपने कंप्यूटर को या डिलीट या डैमेज कर देता है तो उसे पुनः अगर प्राप्त किया जाता है तो उसे कंप्यूटर फोरेंसिक कहा जाता है। नेक्स्ट रहेगा, प्रवृत्तियों का अध्ययन करने हेतु खुदरा व्यापारियों के द्वारा प्रयुक्त होने वाली प्रक्रिया किस नाम से इसे जाना जाता है? Data mining, data selection, POS या data conversion. Right answer option A. तो ये जो प्रवृत्तियाँ होती हैं इनका अध्ययन करने हेतु खुदरा व्यापारियों के द्वारा प्रयुक्त होने वाली प्रक्रिया डाटा माइनिंग कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, जिस प्रकार का ये किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो एक छोटी फाइल क्रिएट करता है जिसे इंटरनेट से अधिक तेजी से ट्रांसफ़र किया जा सकता है? कंप्रेस, फ्रेगमेंटेशन, एक्सपेसुलेशन या अन्य जिप। तो इसे क्या कहा जाता है? राइट आंसर इसमें ऑप्शन ए रहेगा। अगर कोई बड़ी फाइल है तो हम उसे कंप्रेस करते हैं जिससे उसका आकार छोटा हो जाता है तो इंटरनेट से ज़्यादा अधिक तेज़ी से ट्रांसफ़र उसे किया जा सकता है। नेक्स्ट रहेगा, इनमें से डिस्क को टास्क और सेक्टर्स में विभाजित करने की एक प्रक्रिया है, इसे इनमें से क्या कहा जाता है? अलॉटिंग, क्रैशिंग, फॉर्मेटिंग या ट्रैकिंग। राइट आंसर जो है ऑप्शन सी रहेगा।
फॉर्मेटिंग जो होती है ये डिस्क को टास्क और सेक्टर्स में विभाजित करने की एक प्रक्रिया है। नेक्स्ट रहेगा, इनमें से कौन सा एक सॉफ्टवेयर है जिसका प्रयोग विशिष्ट कार्यों को निष्पादित करने के लिए किया जाता है? ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे ओएस कहा जाता है, प्रोग्राम, डाटा सॉफ्टवेयर या डाटा। सी आंसर जो है इसमें ऑप्शन बी रहेगा। तो प्रोग्राम एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसका प्रयोग विशिष्ट कार्यों को निष्पादित करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट रहेगा डी ई एल कमांड का प्रयोग। डी ई एल, दोस्तों अगर आप कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं तो आपने कीपैड पर डी ई एल शब्द लिखा हुआ देखा होगा, तो इसका अर्थ क्या होता है? फाइलों को डिलीट करने के लिए होता है, डॉक्यूमेंट को डिलीट करने के लिए, लेबल को डिलीट करने के लिए, फाइल का कंटेंट डिलीट करने के लिए। राइट आंसर जो है इसमें ऑप्शन ए जो हमारा सही रहेगा। तो डी ई एल का अर्थ जो डिलीट होता है, तो ये फाइलों को डिलीट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आएगा, निम्न में से कौन जो है एक फाइबर ऑप्टिक केबल की एक विशेषता है? तो इनमें से जो ऑप्टिकल फाइबर जो होती है इसकी इनमें से कौन सी एक विशेषता है? यह कॉपर केबलिंग की तुलना में डाटा को तेज़ी से संप्रेषित करता है। कॉपर केबलिंग की तुलना में ऑप्टिकल केबलिंग से सिग्नल को पकड़ना आसान है। यह इंटरफेरेंस का विरोधी है या सिग्नल को प्रकाश तरंगों के समान कैरी करता है। राइट आंसर ऑप्शन सी जो है रहेगा, यह इंटरफेरेंस का जो है विरोधी होता है। नेक्स्ट रहेगा, इनमें से कंप्यूटर सिस्टम को इस प्रकार नियंत्रित करता है जिससे वह सुचारू रूप से कार्य करता है और एक माध्यम प्रदान करता है जिसके द्वारा यूजर कंप्यूटर के साथ इंटरेक्ट, इंटरेक्ट कर सकता है, तो इसे क्या कहा जाता है? ऑपरेटिंग सिस्टम, मदरबोर्ड, प्लेटफॉर्म या application software. Right answer option A रहेगा। तो ओएस जो होता है, ओ ऑपरेटिंग सिस्टम, यह कंप्यूटर सिस्टम का एक प्र-, एक प्रकार से नियंत्रण करता है जिससे वह सुचारू रूप से कार्य करता है और एक माध्यम प्रदान करता है जिसके द्वारा यूजर कंप्यूटर के साथ क्रिएट, अ, इंटरेक्ट हो सकते हैं। नेक्स्ट रहेगा, कंप्यूटर और कीबोर्ड के मध्य कम्युनिकेशन में ट्रांसमिशन सम्मिलित रहता है, automatic, half duplex, full duplex या सिंप्लेक्स। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। तो कंप्यूटर और कीबोर्ड के मध्य के कम्युनिकेशन में सिंप्लेक्स जो है ट्रांसमिशन सम्मिलित रहता है। नेक्स्ट रहेगा, कूट अंकित प्रविष्टियाँ जिसे कोडेड एंट्रीज भी कहा जाता है का प्रयोग कंप्यूटर सिस्टम को एक्सेस करने के लिए किया जाता है, ये इनमें से किसे कहा जाता है? Entry codes, password, security command या कोड वर्ड्स को। तो ये जो है पासवर्ड को कहा जाता है जिसका प्रयोग कंप्यूटर सिस्टम को एक्सेस करने के लिए किया जाता है, इसको पासवर्ड नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट आएगा, इनमें से कौन सी जो है एक कंप्यूटर लैंग्वेज गणितीय रूप से एक ओरिएंटेड लैंग्वेज है जिसका प्रयोग वैज्ञानिक समस्याओं के समाधान के लिए किया जाता है? फोर्ट्रॉन, कोबोल, लिस्प या प्रोलोग। राइट आंसर जो है इसमें ऑप्शन ए रहेगा। तो फोर्ट्रॉन जो है एक कंप्यूटर लैंग्वेज है, गणितीय रूप से ओरिएंटेड लैंग्वेज है जिसका प्रयोग वैज्ञानिक समस्याओं के समाधान के लिए करते हैं। नेक्स्ट आएगा ओरकल। तो ये जो ओरकल जो है इनमें से एक क्या है? R D B M S है, हार्डवेयर है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है या high language, high level language है। राइट आंसर जो है इसमें ऑप्शन ए रहेगा। तो ओरकल क्या है? एक R D B M S जो है रहेगा। नेक्स्ट है, कंप्यूटर वह भाग है जो इसके सभी कार्यों को समन्वित करता है, इसे क्या कहा जाता है? ROM program, system board, arithmetic logic unit या कंट्रोल यूनिट। इसे जो है कंट्रोल यूनिट कहा जाता है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अपने समघटकों के रूप में इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट और स्टोरेज से निर्मित होता है? प्रोसेसिंग, आउटपुट, इनपुट या storage. Right answer option A जो है रहेगा। तो ये प्रोसेसिंग जो होती है ये इनपुट प्रोसेसिंग और आउटपुट प्रोसेसिंग इन स्टोरेज से निर्मित होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सुव्यवस्थित रूप से संचित अंतःस्थापित डाटा की अधिक मात्रा का एक संगठित संग्रह है जिसका प्रयोग मैनिपुलेशन और अपडेटिंग के लिए किया जाता है? डाटाबेस, फाइल, फोल्डर या डाटा माइनिंग। राइट आंसर जो है ऑप्शन ए रहेगा। तो ये इसका अर्थ जो है सही आंसर जो हमारा ऑप्शन ए रहेगा, डाटाबेस। नेक्स्ट है, ईमेल सेंड करने या वेब पेजों को क्रिएट करने की वह प्रक्रिया जिसे किसी व्यक्ति के online bank account, credit card या अन्य लॉग इन इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए निर्दिष्ट किया जाता है, इसे क्या कहा जाता है? फिशिंग, स्पैम, हैकिंग या क्रैकिंग। आंसर जो हमारा ऑप्शन ए रहेगा, तो इसे फिशिंग कहा जाता है, जिसे किसी व्यक्ति के online bank account, credit card या अन्य जो इन्फॉर्मेशन जो होती है इसे कलेक्ट करने के लिए निर्दिष्ट किया जाता है। नेक्स्ट रहेगा, इनमें से कौन जो है यूएसबी की एक प्रमुख विशेषता है? तो ये इनमें से यूएसबी की एक विशेषता है, ये कौन सी रहेगी? स्वतंत्र प्लेटफॉर्म है, आश्रित है, आश्रित सोर्स है या आश्रित एक सॉफ्टवेयर है। उत्तर जो हमारा ऑप्शन ए रहेगा। तो ये एक यूएसबी की जो एक प्रमुख विशेषता है कि ये एक स्वतंत्र प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट है, सिस्टम जो सिस्टम की घड़ी होती है इसके संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? यह टूल बार की प्रॉपर्टी है। समय समय पर टाइम सोर्स के साथ साथ टाइम को रिफ्रेश कर सकता है। सिस्टम का टाइम वर्तमान तारीख और समय दर्शाता है। सिस्टम टाइम को नियंत्रित करता है और जिससे आपका एप्लीकेशन सही समय को एक्सेस कर सकता है। राइट आंसर जो है इसमें ऑप्शन ए रहेगा। तो यह एक टूल बार की प्रॉपर्टी है। नेक्स्ट रहेगा, निम्नलिखित में से कौन वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में उपलब्ध एक टेक्स्ट अलाइनमेंट है जो दाएं पार्श्व को किसी प्रकार नियंत्रित करते हुए बाएं पार्श्व को समायोजित करता है, इसे क्या कहा जाता है? जस्टिफाई, लेफ्ट जस्टिफाई, सेंटर या ओरिएंटेशन। सी आंसर जो है ऑप्शन बी रहेगा। तो इसे लेफ्ट जस्टिफाई कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आरटीएफ। आरटीएफ का जो पूर्ण रूप है या इसकी जो फुल फॉर्म है ये इनमें से क्या रहेगी? Richer text formatting, rich text format, right text format या राइट टेक्स्ट फॉन्ट। तो आरटीएफ जो है इसकी जो फुल फॉर्म है ये रिच टेक्स्ट फॉर्मेट रहेगी। राइट आंसर रहेगा इसमें ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा करैक्टर सेट जापानी और चाइनीज फॉन्ट को सपोर्ट करता है? तो जापानी और जो चाइनीज फॉन्ट को इनमें से कौन सा सपोर्ट करता है? E B C D I C, A S C I double I B C या यूनिकोड। राइट आंसर जो है इसमें ऑप्शन डी रहेगा। तो ये जो यूनिकोड जो होता है ये जापानी और जो चाइनीज जो फॉन्ट होता है इसे सपोर्ट करता है। नेक्स्ट रहेगा, निम्नलिखित में से कौन एक वैलिड ईमेल एड्रेस है? वेरी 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 इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन रहेगा। तो यहाँ पर जो है एक वैलिड ईमेल एड्रेस जो है इनमें से कौन सा रहेगा? राइट आंसर ऑप्शन डी रहेगा, वेबसाइट उसके बाद dot name at the rate website dot com जो है ये सही रहेगा। नेक्स्ट है, ईमेल से संभवतः क्या हानि हो सकती है? हम जो है ईमेल से जो है डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने के लिए प्रयोग करते हैं, तो इसमें जो है क्या हानि हो सकती है? राइट आंसर जो है ऑप्शन बी रहेगा। तो ईमेल कंप्यूटर को प्रभावित करता है, तो ये जो है इसमें एक क्षमता हानि हो सकती है। नेक्स्ट रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम समर्पित पर्सनल कंप्यूटर्स का एक वर्ग है? सी आंसर जो है इसमें ऑप्शन बी रहेगा, सिंगल टास्क के लिए प्रयुक्त होने वाला एक सिस्टम है।
हमारा अगला क्वेश्चन रहेगा, इनमें से किसका प्रयोग अत्यधिक बड़ी फाइलों के लिए किया जाता है या वहाँ किया जाता है जहाँ फास्ट रिस्पॉन्स टाइम अधिक महत्वपूर्ण नहीं होता है। स्थानांतरित की जाने वाली फाइलों को एक अवधि के दौरान एकत्रित किया जाता है और उसके बाद जो है बैच के रूप में एक साथ सेंड कर दिया जाता है। तो इसे इनमें से क्या कहा जाता है? राइट आंसर जो है ऑप्शन ए रहेगा, तो इसे बैच प्रोसेसिंग कहा जाता है। नेक्स्ट रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो कि स्वयं प्रतिफलित सॉफ्टवेयर है जो कि स्वयं प्रतिफलित रेप्लिकेट होता है और तथा फाइलों और सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकता है। इसे क्या कहा जाता है? वायरस, ट्रोजन हॉर्सेस, बॉट्स या वार्म्स। इसे जो है वायरस कहा जाता है। ये जो है हमारे कंप्यूटर को क्षति पहुंचा, पहुंचाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन यूजर नेम के साथ संख्याओं और वर्णमाला का एक कॉम्बिनेशन है जिसका प्रयोग यूजर अकाउंट को एक्सेस करने के लिए करता है? Password, user name, title name या होस्ट आईडी। इसे जो है पासवर्ड कहा जाता है। जब हम अपने कंप्यूटर या मोबाइल को ओपन करते हैं तो हम जो है उसमें कुछ पासवर्ड या कुछ लगा कर रखते हैं, तो जिसके बाद वो ओपन होता है। तो इनमें से जो पासवर्ड जो होता है यूजर नेम के साथ जो है संख्याओं और वर्णमाला का एक कॉम्बिनेशन है जिसका प्रयोग यूजर अकाउंट को एक्सेस करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आएगा, इनमें से किसको जो स्टोर करने के लिए हार्ड ड्राइव का प्रयोग किया जाता है? Volatile data, non volatile data, permanent data या टेम्प्रोरी डाटा का। सही आंसर जो है इसमें ऑप्शन सी रहेगा, तो इसके लिए परमानेंट डाटा का प्रयोग किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर स्टोर से किसी फाइल को एक्सेस करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? इंसर्ट, रिट्रीव फाइल या फाइंड का। तो किसी फाइल को अगर हम एक्सेस करते हैं तो इसके लिए जो है इसमें से फाइंड का प्रयोग जो है हम करते हैं। नेक्स्ट आएगा, निम्नलिखित में से कौन जो है कंप्यूटर के कार्य के लिए उत्तरदायी नहीं है? कीबोर्ड में विद्यमान अनेकों कुंजियाँ, वीडियो ग्राफिक्स वर्ड की मेमोरी, प्रोसेसर की क्लॉक स्पीड या प्रोसेसर में उपलब्ध अनेकों कोर। सी आंसर इसमें ऑप्शन ए रहेगा, कीबोर्ड की विद्यमान अनेकों कुंजियाँ, ये जो है इस कार्य के लिए उत्तरदायी नहीं है।
नेक्स्ट रहेगा, ऑफिस से बाहर जाते समय आप अपने कंप्यूटर को लॉग ऑफ क्यों करते हैं? तो अगर आप कहीं बाहर अगर आपने जाना है तो आप जो है अपने कंप्यूटर को स्विच ऑफ कर देते हैं, लॉग आउट कर देते हैं, तो ऐसा क्यों करते हैं? राइट आंसर जो है इसमें ऑप्शन ए रहेगा, कोई आपकी फाइल पासवर्ड इत्यादि की जो है चोरी कर सकता है, इसलिए आप जो उसे लॉग आउट करते हैं। नेक्स्ट रहेगा, वी ओ आई पी का विस्तारित रूप क्या है? इसकी फुल फॉर्म जो है इनमें से क्या रहेगी? राइट आंसर इसमें ऑप्शन बी जो है रहेगा, वी ओ आई पी का विस्तारित रूप है voice over internet protocol. Next रहेगा, कोड की स्क्रैम्बलिंग क्या कहलाती है? इनक्रिप्शन, फायरवॉलिंग, स्क्रैम्बलिंग या डिक्रिप्शन। सी आंसर जो है इसमें ऑप्शन ए रहेगा। तो कोड की जो स्क्रैम्बलिंग है ये इनक्रिप्शन कहलाती है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कंप्यूटर से संबंधित जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों हमारे साथ अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद।